Hello friends, good evening and I welcome you all in my channel HAS preparationwithpradeep। और फ्रेंड्स मैं अभी लेके आया हूँ आपके सामने HAS और NAIB TEHSILDAR के जो एग्ज़ाम्स अभी होने हैं फ्रेंड्स 15 अक्टूबर और 30 अक्टूबर को, उसका टेस्ट सीरीज़ है friend and this is part 2 of the my test series. Part 1 में जो टेस्ट सीरीज़ थी फ्रेंड्स आप उसको भी देख लें। I think it will be helpful for you all of you. और जो लोग जो इसकी प्री की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए फ्रेंड्स ये टेस्ट सीरीज़ एक हेल्प करेगी उनको इवेल्युएट करने में और एग्ज़ाम में अच्छा परफॉर्म करने में। और फ्रेंड्स अगर आपको टेस्ट सीरीज़ अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो let us start friends, this is second series friends. तो पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि by which act governor general and its council member and company servants were exempted from Supreme Court jurisdiction. Bharat सरकार का जो ब्रिटिश सरकार का जो भारत में जो कौन सा ऐसा कानून था जिसके तहत जो उन्होंने जो ब्रिटिश के जो ब्रिटिश काउंसिल के जो मेंबर थे, गवर्नर जनरल और काउंसिल और इसके जो मेंबर्स थे और कंपनी के जो सर्वेंट्स थे उनको जो है सुप्रीम कोर्ट की ज्यूरिसडिक्शन से हटा दिया था। उसके बाद friends by which act the board of control and its staff were allowed to pay from their revenue. किस एक्ट के तहत जो है ब्रिटिश सरकार के किस एक्ट के तहत जो है ये प्रावधान किया गया था कि जिसके तहत जो है जो इसके बोर्ड ऑफ कंट्रोल था और उसके जो स्टाफ थे इनको जो है भारतीय राजस्व से पेमेंट दी जानी थी। उसके बाद friends which act allowed the government to impose the tax and punish them if they do not pay the taxes. ये जो है कौन से एक्ट के तहत ये प्रावधान किया गया था कि जो ये लोकल गवर्नमेंट्स लाइक म्यूनिसिपैलिटीज़ वगैरह को ये अधिकार दे दिया था कि वो जो है अभी टैक्स जो है इम्पोज कर सकती हैं और जो टैक्स पे नहीं करता है उसको जो पनिश कर सकती हैं। उसके बाद friends which acts allowed the Indianisation of civil services in British India. जो कौन सा ऐसा एक्ट था जिसके तहत जो है भारत में ब्रिटिश सरकार द्वारा भारतीयों के लिए जो सिविल सर्विसेज ओपन कर दी गई थी, बट उसका जो है ये पहली बार किसी एक्ट में हुआ था फ्रेंड्स, और उसके बाद जो है इसके बाद विरोध हो गया था, फिर वो वापस ले लिया गया था। तो आपको बताना है फ्रेंड्स ये कौन से एक्ट्स हैं। और ये जो सारे क्वेश्चन है friends I have taken it from the historical underpinning underpinning of constitution of India, क्योंकि फ्रेंड्स ये ऐसा सेक्शन है जहाँ से मैक्सिमम क्वेश्चन आपको प्री और मेंस में पूछे जाते हैं। उसके बाद friends with respect to Indian freedom struggle please consider following facts. क्या आपको जो है ये फैक्ट्स बताने हैं कि कौन कौन से जो इसमें सही है या गलत है। महात्मा गांधी वॉज होना था इधर friends, sorry, was awarded Kaisar Hind for exceptional services in India. उसके बाद friends Congress Swaraj party was formed to participate in council for 1919 act. ये आपको बताना है कि ये जो सेंटेंस है ये सही है या गलत है स्टेटमेंट, ठीक है। उसके बाद friends Simon commission submitted its reports after round table conference. ये आपको बताना है फ्रेंड्स कि this statement is true और फॉल्स। उसके बाद friends there were 3 Indian members in enquiry committee for Jallianwala massacre. Friends Jallianwala जो मैस्करे हुआ था, उसके लिए उसके लिए जो है एक कमेटी जो ब्रिटिश सरकार द्वारा स्थापित की गई थी, उसमें आपको बताना है कि क्या ये जो तीन इंडियन मेंबर्स थे कि नहीं थे। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद फ्रेंड्स आपको जो है इनको जो मैं नीचे दिया हुआ है इनको जो you have to arrange them in the chronological order में कि कौन सा जो पहले हुआ था कौन उसके बाद हुआ था। तो खेड़ा सत्याग्रह, गदर, बंदी जीवन, ये जो बुक लिखी गई थी सत्येंद्र नाथ सन्याल के द्वारा, ये कब लिखी गई थी ये आपको बताना है। और उसके बाद बेलगाम सेशन ऑफ कांग्रेस और तत्वबोधिनी सभा, इन सबको जो आपको friends you have to arrange them in a chronological order. उसके बाद फ्रेंड्स एक और क्वेश्चन है, this is economics question, what is the term stagflation means. Stagflation जो टर्म्स है ये किससे संबंधित है, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद friends what is the target for fiscal deficit in F R B M for twenty five twenty six, ठीक है। एफ आर बी एम जो बोलते हैं fiscal responsibility and budget management बोलते हैं फ्रेंड्स को। ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी सिक्स के लिए कितना परसेंट जो टारगेट है इसको रखा गया है फ्रेंड्स। उसके बाद friends which organisation release the data on poverty in India, Bharat में कौन सा ऐसी संस्था है जो कि जो पॉवर्टी के ऊपर जो है डेटा रिलीज करती है। उसके बाद friends frictional employment is term is is होना था फ्रेंड्स इधर, ठीक है, इज, ठीक है। Frictional employment is term associated with which phenomena, जो फ्रिक्शनल एम्प्लॉयमेंट है वो जो है क्या बताता है, ठीक है फ्रेंड्स, कि क्या उसकी डेफिनेशन क्या होती है। What is the contribution of tourism in state GDP of Himachal Pradesh, Himachal Pradesh की स्टेट जीडीपी में टूरिज्म का कितना परसेंट हिस्सा है फ्रेंड्स, ये आपको बताना है। उसके बाद फ्रेंड्स नाटा कस्टम, ये नाटा कस्टम जो एसोसिएटेड विद which state, ये किस स्टेट, भारत के किस राज्य में जो नाटा कस्टम जो है अपनाई जाती है फ्रेंड्स। उसके बाद फ्रेंड्स आपको बताना है हिमाचल प्रदेश के द्वारा एसडीजी में कौन सा जो गोल है वो अचीव कर लिया गया है, which goal has been achieved by Himachal Pradesh in sustainable development goal index. उसके बाद फ्रेंड्स आपको बताना है in which goal of SDG Himachal has lowest performance. Sustainable development goal के तहत जो हिमाचल प्रदेश का जो लोएस्ट परफॉर्मेंस है वो कौन से इंडिकेटर में है। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद आपको बताना Bhabar are the relief feature of which range of Himalayas. हिमा जो भाबर प्लेन्स है फ्रेंड, ये जो हिमाचल प्रदेश हिमालय के कौन सी रेंज के साथ जो एसोसिएटेड फीचर्स हैं। Okay friends, however these are of the plain features, but plains के जो नॉर्दर्न प्लेन्स का फीचर्स हैं, but they have some you know bearing with the some Himalayas, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि कौन सी रेंज के साथ जो इसका फीचर्स हैं। उसके friends dunes and chos are the relief of which parts of Himalayas. Okay friends, उसके बाद बताना आपको in which region of Himalayas are the highest peaks are seen. Himachal Pradesh के सॉरी हिमालय के कौन से रीजन में जो आपको हाईएस्ट पीक्स मिलती हैं। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद which were the first princely state to be merged in Indian Union after independence. आपको ये बताना है कि हिमाचल प्रदेश का कौन सा पहला प्रिंसली स्टेट था जो कि इंडियन यूनियन में मर्ज किया गया था। और कमेंट्स में आपको ये बताना है फ्रेंड्स कि इंडियन यूनियन का कौन सा पहला प्रिंस, ऐसा कौन सा प्रिंसिपल स्टेट था जो कि पहली बार जो इंडियन यूनियन में मिलाया गया था। ओके, उसके बाद friends which was the first hill state in HP to get sanad by British Empire. British Empire के द्वारा हिमाचल प्रदेश के किस पहले प्रिंसिपल, प्रिंसली स्टेट को सनद इशू किया गया था। उसके बाद friends which Gorkha commander got killed by Britishers in Jaitak fort. Jaitak fort में लड़ाई के दौरान जो है कौन से जो गोरखा कमांडर था उनकी मृत्यु हुई थी या उनको डेथ हुई थी friends. Okay, and who was the Nurpur Raja to revolt against Mughals. ठीक है, नूरपुर में उस राजा का नाम क्या था जिन्होंने मुगल के खिलाफ जो है रिवोल्ट किया था। Which Raja of Nurpur was appointed as the Subedar of Badakhshan. ठीक है फ्रेंड्स, बदख्शां में जो एक प्रोविंस था फ्रेंड्स नियर अफगानिस्तान, यहाँ पे जो है नूरपुर के एक राजा को जो है वहाँ का सूबेदार बना दिया गया था मुगलों के द्वारा। तो आपको बताना वो कौन सा राजा था। Which was the Sikh commander to capture Kangra fort from Mughal. ठीक है, मुगलों से कांगड़ा फोर्ट जो है किस ब्रिटिश, किस, किस सिख कमांडर ने कैप्चर किया था with the help of Raja Sansar Chand. उसके बाद friends battle of Nitri was fought between whom.
Battle of Nitri जो था वो किसके और किस किस राजा के किन किन दो पार्टीज के बीच में फाइट किया गया। Okay friends, so this is all about friends. अगर आपको सीरीज़ अच्छी लगती है तो प्लीज़ कमेंट जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स। और मेरा आपसे रिक्वेस्ट है टिल the time आप जो प्रिपेयर कर रहे हैं अभी जो है जब तक एग्ज़ाम आएंगे आपको जो है काफ़ी एक जो क्वेश्चन बैंक आपके पास हो जाएगा। अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो इसी डायरेक्शन में आप पढ़िए, you will be able to fetch the good marks in the exam. Okay friends, thank you.